दोस्तों मैं कहता हूं चार्ट की पावर जिसको समझ में आ जाती है उसको किसी पे डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है। ट्रेडिंग एक स्किल है, एक आर्ट है और ये समय के साथ, लर्निंग के साथ आती है। अगर ऐसा ना होता तो रोज सुबह चार बजे उठ के मैं इस तरीके के अपडेट, इस तरीके के रिसर्च आपको ना पहुंचाता अपने टेलीग्राम चैनल पे। तो कल मैंने कहा था कॉशियस ट्रेड लेना है और एक सबसे बेस्ट ट्रेड जो दिन का होगा वो होगा प्रॉफिट बुकिंग का। नौ बज के पैंतीस मिनट पे मैंने एग्जैक्टली आपको देखिएगा बताया कि यहां पे मार्केट ओवरबॉट हो चुका है, सत्तर पॉइंट गिरेगा, पंद्रह मिनट में गिरेगा और पंद्रह मिनट पे मैं आपको दिखाता हूं यहां पे दो सौ पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही है। जाके चेकआउट करिएगा। तो ये होती है चार्ट की पावर। अगर मिस नहीं करना चाहते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस एक्शन और ऑप्शन बायर हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कर लीजिए हमारा टेलीग्राम चैनल। बहुत ही क्लियरिटी के साथ मैं यहाँ पे चार्ट शो करता हूं जिससे आपकी लर्निंग इनहैंस हो और आपको कॉन्फिडेंस भी आए। आप पैसा बना रहे हो, जरूरी नहीं है कि आप ऑप्शन में अगर पैसा बना रहे हो तो आप कॉन्फिडेंट भी हो, आप ट्रेडर हो गए। पैसा सब बना लेते हैं, कंसिस्टेंट पैसा बनाना डिफिकल्ट है। देखिएगा पैसा बनाना और पैसा बनाते रहना दोनों में अंतर होता है। आपको अगर एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो आपको रोज अपनी लर्निंग स्किल में कुछ ऐड ऑन करना पड़ेगा। तो जाके ज्वाइन कर लीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट है, देखिएगा कल LIVE मार्केट में अपडेट आएगा और मैं आपको बता देता हूं जब LIVE मार्केट में अपडेट आता है तो आपको पहले से पता होना चाहिए। तो इसीलिए अगर आप देखेंगे निफ्टी ऑटो बताने की जरूरत नहीं है। निफ्टी ऑटो देखिएगा one of the largest weightage रखता है। निफ्टी फिफ्टी का एक सेक्टर है जो जिसमें निफ्टी ऑटो का पार्टिसिपेशन भी काफी बड़ा है। और अगर आपको पता है निफ्टी ऑटो में मोमेंटम है या फिर निफ्टी ऑटो में प्रॉफिट बुकिंग है तो मार्केट और निफ्टी पे दोनों पे इसका असर पड़ता है। ये क्लैरिटी आ गई आपको। अब लाइक कर दीजिए वीडियो, क्योंकि अब जो इंफॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करने जा रहा हूं वो आपको कहीं नहीं मिलेगा, ये बिल्कुल आपको मैं आ, बता सकता हूं। साथ में साथ अगर आप देखेंगे आज भी निफ्टी ऑटो ने बहुत अच्छी तरीके से निफ्टी फिफ्टी को संभाला है, ये भी आप देख सकते हैं। फिर अगर आप देखेंगे तो यहां पे पांच दिनों में जो आपको तेजी देखने को मिली है उसमें भी निफ्टी ऑटो का सबसे बड़ा पार्टिसिपेशन है। जाके चेक करिएगा, मेटल इतना परफॉर्म नहीं कर रहा, IT भी इतना वेल वर्स्ड नहीं है, लेकिन निफ्टी ऑटो काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और कल LIVE मार्केट में जो अपडेट आना है वो निफ्टी ऑटो से रिलेटेड आना है, इसलिए आपको इस पर्टिकुलर सेक्टर पे कल अच्छी तरीके से फोकस करना है। LIVE मार्केट में अपडेट आएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि यहां पे ये जो वेटेज स्टॉक हैं, अब देखिएगा जो सबसे, अब निफ्टी ऑटो को देखिएगा कौन चेंज कर सकता है, निफ्टी ऑटो को कौन गिरा सकता है, कौन उठा सकता है, पहले हमें ये पता चल जाए तो हमें पता चल जाएगा कि निफ्टी की सिचुएशन कैसी रहेगी। पहला तो देखिएगा आप रीसेंट डेटा के अकॉर्डिंग मारुति सुजुकी का वेटेज सबसे ज्यादा है, फिर महिंद्रा एंड महिंद्रा का वेटेज देखने को मिला है, फिर बजाज ऑटो। लेकिन ये सारे कंबाइंड इफेक्ट कल देखने को मिलेंगे आपको, सारे कंबाइंड। मैं केवल एक स्पेसिफिक स्टॉक की बात नहीं करूंगा, लेकिन मैं टॉप स्टॉक्स की बात करूंगा, लेकिन स्पेसिफिक स्टॉक से रिलेटेड इंफॉर्मेशन नहीं आनी है। ये जितने भी स्टॉक हैं आपको देखने को मिल रहे हैं, जितने भी स्टॉक हैं ये सारे के सारे कल देखिएगा आपको मोमेंटम में आते हुए देखने को मिलेंगे। और जब ये मोमेंटम में आएंगे तो निफ्टी ऑटो मोमेंटम में आएगा, निफ्टी ऑटो मोमेंटम में आएगा तो निफ्टी 50 मोमेंटम में आएगा। अब आगे बढ़ते हैं कि मारुति सुजुकी जिसका वेटेज सबसे ज्यादा है, एक तरीके से वन फोर्थ वेटेज तो केवल मारुति सुजुकी का ही माना जाता है, तो इसमें क्या बड़ा अपडेट आने वाला है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो पिछले पांच दिनों में निफ्टी को होल्ड करने का जो पूरा दारोमदार है वो मारुति सुजुकी का रहा है, क्योंकि इन्होंने जो क्वार्टर के रिजल्ट दिए हैं वो एकदम अमेजिंग दिए हैं, डिफरेंट दिए हैं, और जो लेवल टच नहीं हुआ है वहां तक पहुंचने की कोशिश भी कर रहे हैं। आज का हाई देख लीजिए आप, तो आप देख सकते हैं कि यहां पे एक एक कोरिलेशन है। निफ्ट मारुति सुजुकी के रिजल्ट पहले से अच्छे आ चुके हैं और इस स्टॉक ने पिछले बीते पांच दिनों में दस परसेंट के आसपास का परफॉर्मेंस दिया है। और अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक में कल कोई और पॉजिटिव अपडेट आ जाती है, कल एक इंडिकेशन मिल जाता है इनके मैनेजमेंट की तरफ से कि इसमें अच्छी अपडेट्स और आ सकती हैं, तो इसका मतलब ये खबर निफ्टी ऑटो को संभाल लेगी और निफ्टी ऑटो संभला रहेगा तो बाजार भी थोड़ा बहुत संभला रहेगा। एज सच कोई बड़ा पैनिक नहीं आएगा। और अगर डिप पे आता भी है तो आपको बाय करना है। क्या करना है? आपको बाय करना है। तो आप देख सकते हैं कि मारुति सुजुकी से रिलेटेड बड़ा अपडेट क्या है। कल आएगा ऑटो सेल्स का डेटा, हर महीने के देखिएगा एक ऑटो सेल्स का डेटा आता है, वो हर महीने की शुरुआत में आता है। अब अक्टूबर का सेल्स का डेटा ये माना जा रहा है कि सबसे अच्छा आएगा। अगर आप देखेंगे जितने भी रिकॉर्ड हैं वो टूट जाएंगे अक्टूबर के महीने में। अब ऐसा क्यों? क्योंकि बताया जा रहा है कि आठ कार पर मिनट this month, यानी कि एक मिनट में आठ कारें बिकी हैं अक्टूबर के महीने में। अब अगर आप देखेंगे, ये देखेंगे एक new peak of the 3.85 lakh unit festive forever saw sales, यानी कि ऐसी सेल्स आज तक फेस्टिवल में नहीं देखी गई। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे नवरात्रि, दिवाली, ये सारी चीजें अक्टूबर में थी, तो इन्हीं का कंबाइंड डेटा आना है आपका November एक को, जो कि कल आएगा। और डेटा अगर अच्छा आएगा तो निफ्टी ऑटो में बाहर देखने को मिलेगी। और निफ्टी ऑटो में बाहर कैसे देखने को मिलेगी, इसका कारण भी बता दिया है यहाँ पे मैनेजमेंट ने। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरी तरीके से बताया गया है कि ये जो सेल हुई है वो काफी ज्यादा हुई है।
और तीन लाख की सेल मानी गई थी। अभी मतलब ये एक्सपेक्टेशन है जो कि काफ़ी ज़्यादा है, मतलब कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा है। अब इसका जो कंफर्मेशन दिया है वो देखिएगा, मारुति सुजुकी के senior executive director sales and marketing देखिएगा, says the demand and deliveries have been very healthy, the month of October was on expected line. तो आप समझ सकते हैं डिमांड बहुत ही अच्छी थी और आप देख सकते हैं उसी का रिजल्ट भी देखने को मिल रहा है। There has been an all around growth in dispatches, retail booking, सब कुछ यहाँ पे अच्छा देखने को मिला है। तो अगर मारुति सुजुकी का मैनेजमेंट ये कह रहा है तो इसका मतलब मारुति सुजुकी की सेल भी अच्छी आएगी और वो अच्छी आएगी तो आपको पता है निफ्टी ऑटो के लिए अच्छी बात है। फिर टाटा मोटर के भी देखिएगा जो पर्टिकुलर स्पोक्स पर्सन है उन्होंने भी कहा रोबस्ट डिमांड है। तो आप समझ सकते हैं कि ये सब थर्ड वेटेज स्टॉक है, ये सबसे ज़्यादा वेटेज देने वाला स्टॉक है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ से भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि कल डेटा एक्सपेक्टेड है कि अच्छा आने वाला है और ऐसा माना गया है कि पैसेंजर व्हीकल की सेल में hit new record in October, ऐसा देखिएगा ऑटो न्यूज में देखने को मिल रहा है। और मारुति सुजुकी देखिएगा sales nearly two lakh car this festive season. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो पर्टिकुलर डेटा है वो ये इंडिकेट कर रहा है कि कल डेटा बेहतर आ सकता है और जब बेहतर आएगा तो निफ्टी ऑटो को होल्ड करेगा और निफ्टी ऑटो अगर होल्ड होता है तो निफ्टी फिफ्टी में अगर बैंक निफ्टी की तरफ से प्रेशर आता भी है तो थोड़ा सा प्रेशर कम फील होगा। तो फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिए। Thank you so much.